लखनो आपकी बात आप सबको नैनी ताल का पूरा टूर करवा रहा है तो नैनी ताल का व्लॉग आप सब ने देखा फर्स्ट व्लॉग देखा शेकेंड व्लॉग देखा और आपके सामने यह आने वाला है नैनी ताल का थर्ड व्लॉग तो इसमें हम लोग कुछ खाने की बाते करेगे तो आपके सामने दिखाई दे रहा है चाइनीज किचन तो चाइनीज किचन में जा करके हम लोगों ने खाए क्या खाए मूमोस जी हाँ मूमोस खाए हम लोगों ने तो चाइनीज किचन के मूमोस का taste कैसा था? ये सब आप सब को बताने जा रहे तो Chinese Kitchen के mumos का taste बहुत ला जवाब था बहुत spicy बहुत तीखे और बहुत testy mumos थे और यहां की चौमीन अब आप के सामने आने जा रही है ये देख़िए ये mumos हो गाई आपके सामने है भूहाइथ टेस्टी है कोई जवाब नहीं है एक नंबर मुमोस है खा करके नैनी ताल کے मुमोस खा करके मज़ा आगहेखे बिलकुल एकदम ऑसम और इसके बाद हम लोगों ने मंगाई चामीन तो चौमीन खाई हम लोगों ने तो चौमीन का भी टेस्ट बहुत ही बहुत ही अच्छा था मतलब चाइनीज किचन जो रेस्टोरेंट है यहां का तो वहां जो है जो टेस्ट है न वो बहुत बर्दस मिलता है देखिए चौमीन आ गई है हम सब के सामने तो चौमीन का भी टेस्ट बहुत अच्छा था तो हम लोग का पेट फूल हो चुका था इससे पहले हम लोग खाना भी खा चुके थे तो उसके बाद थोड़ा स्पाइसी खा लिया बट लेकिन यहां के फ्राइड राइस भी बहुत काफी अच्छे होते हैं उसके बाद हम लोग गय होटल वहाँ थोड़ा खाना वाना खाया तो हम लोग ने तंदूरी रोटी मंगाई और उसके बाद मंगाया यह दाल मखनी आपके सामने है दाल मखनी और उसके साथ जो है दाल मखनी के साथ जो है इन्ही ने हमें दिया प्याज प्याज और यह ग्रीन चटनी ग्रीन चटनी का टेस्ट हम आपको बता दें यह तो ग्रीन चटनी का टेस्ट तो बिलकुल ही बकवास था मतलब खा कि क्या इसको चक के जो है जबान का मज़ाई खराब हो गया तो ये गरीन चटनी आप लोग को मिले इस कलर की तो बिलकुल भी नखाएं उम्मीद करते हैं कि आप सब को हमारा ये थर्ड व्लॉक बहुत बहुत पसंद आया होगा तो हमारा ये थर्ड व्लॉक पसंद आया हो तो हमारा योट्यूब चैनल लखनव आप की बात लाइक किए शेयर किए और सबस्क्राइब किए तो आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमारी ये नैनी ताल की सिरीज देखी फर्स्ट व्लॉक से